दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, हमारे समाज में संतों का अपना एक महत्व है और सनातन धर्म में संतों को हमेशा सर्वोपरि माना है। भारत में संतों को पूजा जाता है और पूजनीय होने के कारण संतों के साथ महाराष्ट्र जैसे विकसित राज्य में अगर हमारे संतों की हत्या कर दी जाए तो हमारे लिए और हमारे समाज के लिए क्या यह ठीक है? महाराष्ट्र में कोरोना के नाम पर धर्म विशेष के लोगों द्वारा जूना अखाड़े के तीन संतों की हत्या किए जाने की अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने कड़े शब्दों में निंदा की है। अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने केंद्र और महाराष्ट्र सरकार से तीनों संतों की हत्या की जांच और दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। महंत नरेंद्र गिरी ने कहा है कि लॉकडाउन चल रहा है, ऐसे में कोई संत महात्मा ब्रह्मलीन होते हैं तो उस इलाके के ग्रामीण और आसपास के साधु संत ही उनकी समाधि में शामिल हों। दोस्तों, महाराष्ट्र में निर्दोष साधु की हत्या हो गई, उनको किस तरीके से पीट पीट कर मारा गया पूरा देश आज सोशल मीडिया पर देख रहा है। अगर इस तरीके से चलता रहा तो हिन्दुस्तान को गजवाए हिंद होने से कोई नहीं रोक सकता, इसको एक मुस्लिम कंट्री बनने से कोई नहीं रोक सकता। एक तरफ प्रशासन इन तबलीगी जमात वालों को ढूंढ रहा है और दूसरी तरफ यह लोग पुलिस वालों पर पत्थर फेंक रहे हैं, निर्दोष साधुओं की हत्या कर रहे हैं। हिंदुओं, एक साल के अंदर इन मुसलमानों ने अंकित शर्मा, रतनलाल, चंदन, यह वह लोग हैं जो हिंदू मुस्लिम दंगों में मारे गए हैं। अगर आप सब लोग एक बेहतर कल की उम्मीद करते हैं और चाहते हैं कि हमारे आने वाले जनरेशन एक अच्छे समाज में रहे तो हमें अभी से सजग होना पड़ेगा। अभी कुछ दिन पहले हिंदुओं ने अपनी जो एकता ताकत दिखाई है उससे काफ़ी मुस्लिम वर्ग घबरा गया है। लेकिन हिंदुओं, इन लोगों पर बिल्कुल भी रहम करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनकी मुस्लिम कंट्री सऊदी अरब में भी हर गुनाह की सज़ा मौत है, वह भी शरेआम, क्योंकि यह लोग भी जानते हैं कि यह मुसलमान कभी नहीं बदलेगा। अब समय आ गया है इन लोगों को जड़ से उखाड़ फेंकने का। कोई भी सरकार आपसे ये नहीं कहेगी कि खुलकर इनका विरोध करो, सरकार भी इनसे परेशान है। करना कुछ नहीं है, जो कर रहे थे हम उसी को आगे बढ़ाना है। अभी हिंदुओं ने मुस्लिम लोगों से फल और सब्जी लेना बंद किया है, तब यह घबरा गए हैं। अब हमें यह कोशिश करनी है किसी भी मुस्लिम से किसी भी तरीके का कोई भी सामान ना खरीदा जाए। अब समय आ गया है इन लोगों को जड़ से उखाड़ फेंकने का। सभी बिजनेसमैन अपने यहाँ मजदूरों को हिंदू रखे, मुसलमानों को नहीं रखा जाए। कोई भी हिंदू परिवार मुसलमानों को अपना घर किराए पर न दे।
दोस्तों, वक्त आ गया है हम अब जाग जाएं और इनकी हरकतों को देखकर इसे नज़रअंदाज न किया जाए। जय हिंद।